हेलो लेडिस जेंटमें वेलकम और वेलकम बैक ओन माई यूट्यूब चैनल तो आज की वीडियो में हम 2020 यामाहा FZS V3 BS6 के बारे में बात करेंगे जो की अपने सेग्मेंट की बहतरीन नेकिड स्पोर्ट बाइक है अगर आप 152, 160 सेग्मेंट की कोई भी बाइक लेने की सोच रहे हैं तो आपकी दिमाग में FZS V3 जुरूर आई होगी तो आज की वीडियो में हम इसी बाइक का रिव्यू करने वाले हैं तो लेट्स के स्टार्ट विडियो विडियो विद इट्स वेरियंट ये बाइक दो वेरियंट में एवलेबल है FZS V3 और FZS V3 Dark Knight Edition इस बाइक के प्राइज की बात की जाये तो इस बाइक का प्राइज 1, 1,700,000 से लेके 1,300,000 तक है और ये बाइक अपने सेग्मेंट की सबसे अफोर्डेवल बाइक है इस बाइक में आपको कंपनी 5 कलर ओप्शन प्रोवाइड करेगी मैट ब्लैक, डार्क मैट ब्ल्यू, ग्रे विद कनाइन ब्ल्यू, मटैलिक रैड, डार्क नाइट ये बाइ स्टार्ट करने से पहले प्लीज गाइज सब्सक्राइब माइ यूट्यूब चैनल, ऐसी ऐसी वीडियो मैं और भी लाता रहूँगा, बाइक के इंजन की बात करें तो बाइक में इंजन 149 CC, सिंगल स्लेंडर 2 वैल, सिंगल स्पार्क, एर कूल्ड, BS6 कंप्लाइंड इंज का इस्तमाल किया है, ये बाइक आपको 45 किलो मेटर पर लिटर का माइलेंज देगी, और बाइक के फ्यूल टैंक की बात की जाए तो बाइक का फ्यूल टैंक 13 लिटर का है, और बाइक फुल फ्यूल टैंक में डिस्टैंस कवर करेगी 585 किलो मेटर का, जो की काफी जादा है बाइक के स्पीडोमेटर की बात की जाए तो बाइक का स्पीडोमेटर complete digital स्पीडोमेटर प्रवाइड करती है कमपनी इसमें टैकोमेटर, स्पीडोमेटर, trip1, trip2, fuel gauge, clock, ABS light, engine travel light जैसे feature प्रवाइड करेगी और कमपनी इसके जो feature highlight करती है वो है digital odometer, daytime running light, single channel ABS, digital speedometer, single seat setup, low fuel indication, low oil indication, kill switch, clock, LED headlamps, halogen bulb, tail light, halogen bulb indicators, pass light बाइक में brake, wheel और suspension की बाद की जाए तो बाइक में कमपनी दोनों टैरों में disk प्रवाइड करती है front disc का size है 282 mm, rear disc का size है 220 mm और front tire का size है 100 by 80 17 inch tubeless tire और rear tire का size 140 by 60 17 inch tubeless tire और front suspension की बाद की जाए तो front suspension telescopic fork suspension company ने प्रवाइड किया है और rear suspension 7 step adjustable monocross suspension company ने दिया है जो की काफी अच्छे है city ride के लिए और काफी comfortable भी है और अब bike के length, dimensions और weight की बाद की जाए तो bike का weight 137 kg है और bike के length 1990 mm और bike की overall width 780 mm, height 1080 mm और bike का wheelbase 1330 mm और bike की seat height 990 mm जो की काफी अच्छी है इस segment में bike की look की बात की जाए तो bike काफी bulky और muscular दिखने वाली bike है और अपने segment की सबसे ज्यादा muscular दिखने वाली bike है FZ और सबसे कम weight है इस bike का जो की 137 kg है I hope you guys you enjoy this video, make sure to subscribe my YouTube channel, share this video, like this video and comment right down below आपको ये bike कैसी लगती है और आप जरूर यामाहा के showroom में जाके इस bike को check करें क्योंकि ये bike मेरे को भी काफी खास अच्छी नहीं लगी थी तो मैं जब यामाहा के showroom में गया तो इस bike ने एक अलग ही image create की थी Thanks guys, I hope you enjoy this video